इस वीडियो में मैथ से संबंधित जो परीक्षा से रिलेटेड जो भी प्रश्न पूछे जाते हैं, और ये जो प्रश्न है ये अक्सर सभी एग्जामों में पूछे ही जाते हैं, तो हम लोग आज इसी में घातांक और करणी या Indices and Surds जिसको कहते हैं उसके बारे में जो परीक्षोपयोगी है, मतलब जो परीक्षा में पूछा ही जाता है, अक्सर पूछे गए हैं, तो इसको किस प्रकार से सॉल्व करते हैं इस चीज़ को देखेंगे। तो दोस्तों सबसे पहले देखते हैं, चलिए घातांक एवं करणी में जो क्वेश्चन पूछा जाता है उसको कैसे सॉल्व करते हैं इस चीज़ को। तो यहाँ पर आप लोग देख रहे हैं कि अंडर रूट बारह प्लस अंडर रूट बारह प्लस अंडर रूट बारह प्लस ये कहाँ तक जा रही है, तो ये इन्फिनिटी तक जा रही है। तो दोस्तों यहाँ पर ये चीज़ ध्यान रखना है कि अगर ऐसे क्वेश्चन आता है प्लस में रहे या फिर माइनस में रहे, जैसे कि आप यहाँ देख सकते हैं, और लेकिन यह इन्फिनिटी तक जाना चाहिए, यहाँ पर यह चीज़ को ध्यान रखनी है। तो दोस्तों यह चीज़ है कि इन्फिनिटी तक जानी चाहिए, ऐसे प्लस रहे या माइनस रहे और साथ ही साथ रूट रहे, तब इसको हम लोग कैसे सोल्व करते हैं इस चीज़ को अभी सीखेंगे। और ये बहुत आसान है दोस्तों, इससे आप लोग आसानी से बना सकते हैं, सोल्व कर सकते हैं। तो चलिए सोल्व करते हैं। तो ऐसे जब भी क्वेश्चन आएंगे तो सबसे पहले जो संख्या दिया हुआ रहेगा, जैसे कि यहाँ पे बारह दिया हुआ है, यहाँ पे छप्पन दिया हुआ है, तो उसको क्या करना है कि क्रमागत गुणनखंड में तोड़ना है। पहले क्रमागत गुणनखंड करना है। जैसे कि दोस्तों, जैसे में दो के साथ में तीन मल्टीप्लाई होना चाहिए या चार के साथ में पाँच होना चाहिए, मतलब क्रमागत यानी दो तीन है या फिर तीन चार रहे, सात रहे तो आठ होना चाहिए, आठ है तो नौ होना चाहिए, इस प्रकार से टूटना चाहिए ये चीज़ को। तो इससे ये चीज़ आसानी हो जाती है। अब दोस्तों यहाँ पे जैसे कि प्लस है, यहाँ पे माइनस दिया हुआ है, तो प्लस वाला हम सबसे पहले देखते हैं कि जो बड़ा रहेगा गुणनखंड करने के बाद में जो बड़ा रहेगा वह धनात्मक होगा, जो बड़ा रहेगा वह धनात्मक होगा, और जो छोटा रहेगा वह हो जाएगा ऋणात्मक। इसका जो वैल्यू आएगी वह ऋणात्मक में आएगी। लेकिन ये कब, जब यहाँ पर प्लस वाला कंडीशन रहे, जैसे कि यहाँ पर प्लस का कंडीशन है, इसलिए जो प्लस वाला में बड़ा वाला होगा धनात्मक और छोटा वाला जो होगा गुणनखंड करने के बाद वह ऋणात्मक आएगी। वैसे अगर माइनस वाला जो कंडीशन आएगी, जैसे कि यहाँ पे दिख रहे हैं आप लोग छप्पन है, यहाँ पे माइनस छप्पन है, तो इसमें होगी क्या कि जो बड़ा रहेगा, जो बड़ा वाला गुणनखंड होगा वह ऋणात्मक बन जाएगा और जो छोटा वाला होगा वह हो जाएगा धनात्मक। तो यहाँ पर ये चीज़ों को ध्यान रखना है। और सबसे पहले तो हम लोग ये करना है कि जो भी गुणनखंड आएगा उसको क्रमागत गुणनखंड में तोड़ना है, उसके बाद में ऐसे करना है। तो जैसे कि दोस्तों हम लोग देख रहे हैं कि बारह, तो बारह को हम लोग कैसे तोड़ सकते हैं, चार गुना तीन तोड़ सकते हैं गुणनखंड करने से, क्योंकि क्रमागत में है चार तीन, या तो फिर इसको तीन चार भी लिखेंगे। अब इसमें क्या है, प्लस में दिया हुआ है तो बड़ा गुणनखंड हम लोगों का चार हो गया और छोटा गुणनखंड जो है वह तीन हो गया। तो यहाँ इसका जो आंसर होगा वह हो जाएगा चार आ जाएगा और छोटा गुणनखंड में क्या है? तीन, तो तीन आएगा। लेकिन इसमें अभी बताया कि छोटा जो होगा वो ऋणात्मक होगा, तो यहाँ पे माइनस तीन हो जाएगा। इसका आंसर ऐसे बनेगा। गुणनखंड करने के बाद में चार और माइनस तीन आएगा। क्यों आएगा? क्योंकि प्लस वाले कंडीशन में बड़ा वाला धनात्मक होता है और छोटा वाला ऋणात्मक होता है, तो इसका आंसर चार और माइनस तीन हो जाएगी। अब देखते हैं इस क्वेश्चन को, छप्पन है तो दोस्तों इसको गुणनखंड करते हैं पहाड़ा में, तो फिर हम लोग देखते हैं कि सात इंटू आठ मतलब सेवन इंटू एट करते हैं तो हम लोग को क्या मिल जाती है? छप्पन मिल जाती है। सात इंटू आठ या तो फिर आठ इंटू सात होगी। तो अब देखिए दोस्तों यहाँ पे माइनस वाले कंडीशन है यहाँ पर, तो माइनस वाले में क्या होती है कि जो छोटा होता है, जो छोटा होता है वह प्लस में होता है और जो बड़ा होता है वह माइनस में होता है। तो यहाँ पर जैसे कि देख रहे हैं कि आठ बड़ा है और सात छोटा है, तो यहाँ पर क्या हो जाएगी कि जो आठ है बड़ा वाला वह ऋणात्मक बन जाएगी और जो छोटा है वह धनात्मक बन जाएगी बन जाएगी। तो इसका आंसर जो होगा वह हो जाएगा सात और माइनस आठ हो जाएगी, क्योंकि हम लोग प्लस को आगे लिख लेंगे तो सात और माइनस आठ हो जाएगी, तो इसका आंसर यह हो जाएगी। या तो फिर इसको हम लोग ऐसे भी लिख सकते हैं माइनस आठ इंटू सात है, तो यहाँ पे माइनस आठ और सात इसका आंसर हो जाएगा। अब इसके हिसाब से हम लोगों को ऑप्शन देख करके बना लेनी है। बस यहाँ पर यह कंडीशन को ध्यान रखनी है कि माइनस रहेगी तो फिर बड़ा वाला छोटा मतलब ऋणात्मक बन जाता है और छोटा वाला धनात्मक बन जाती है। तो आगे आइए इसका और टाइप्स देखते हैं दोस्तों। अब इसमें देखते हैं अगला जो टाइप है बी में, यहाँ पर है कि under root five under root five under root five under root five करके इन्फिनिटी तक गई है। यहाँ पर भी देख रहे हैं कि under root eleven under root eleven under root eleven under root eleven करके यह इन्फिनिटी तक गई है। यह जब इन्फिनिटी तक जाने के कंडीशन में ये चीज़ को बताया जा रहा है, तो यहाँ पर इस चीज़ को ध्यान रखनी है। और दोस्तों यहाँ पर और इम्पोर्टेंट है कि इसमें प्लस हो या माइनस हो ये ज़रूरी नहीं है, ये दिया हुआ नहीं है। तो यहाँ पर इस चीज़ को भी ध्यान रखना है कि प्लस या माइनस दिया हुआ नहीं है किसी में, बस केवल संख्या दिया हुआ और उसके रूट में रखा गया है। तो इसको कैसे सॉल्व करते हैं, तो इसको हम लोग सॉल्व करते हैं दोस्तों, यह है कि जितनी बार भी लिखा गया है, जितनी बार भी लिखा गया है अनंत तक, अनंत तक जितनी बार भी लिखा गया है, तो इसका जो गुणनफल होगा या तो फिर जो इसका रिजल्टेंट आएगा वह क्या होगा, वह स्वयं संख्या ही होगी, स्वयं ही होगी, स्वयं ही संख्या होगी। यह ध्यान रखना है कि यह जितना बार भी लिखा जाए इन्फिनिटी तक, लेकिन स्वयं ही संख्या होगी, उसका उत्तर रिजल्टेंट जो होगा, रिजल्टेंट वह स्वयं संख्या होगी। स्वयं संख्या मतलब जो संख्या लिखी गई है वही संख्या रहेगी। तो यहाँ पर स्वयं संख्या क्या लिखी गई है, पाँच, तो यहाँ पर इसका जो उत्तर होगा वह पाँच हो जाएगा।
अब उसी प्रकार से यह क्वेश्चन है दोस्तों, इलेवन के साथ में दिया हुआ है, लेकिन उसे प्लस माइनस दिया हुआ नहीं है, लेकिन कहाँ तक दिया हुआ है, इन्फिनिटी तक दिया हुआ है। तो इसमें भी क्या हो जाएगा, स्वयं ही संख्या जो होगी वही आंसर होगा। तो इसका भी उत्तर हो जाएगा क्या, इलेवन हो जाएगा इसका उत्तर। तो इस प्रकार से हम लोग इन जो दोनों टाइप है, इन दोनों टाइपों को अच्छे से ध्यान में रखते हुए बना लेंगे और यह क्वेश्चन पूछा ही जाता है, एग्जाम में क्वेश्चन बनता ही बनता है। तो दोस्तों इसीलिए मैंने यह आप लोगों के लिए बताई है ताकि आप लोगों को भी आसानी हो सीखने में और समझने में। तो यहाँ पर इस चीज़ को ध्यान रखना है कि इन्फिनिटी होनी चाहिए और इसमें प्लस माइनस का साइन नहीं लगा हुआ रहेगा। और जो टाइप ए में देखे थे हम लोगों ने कि इसमें प्लस माइनस भी दिया हुआ रहेगा और ये भी इन्फिनिटी तक जाएगी, तो उसमें होगा बड़ा वाला धनात्मक और छोटा वाला ऋणात्मक होगा। जब प्लस वाली होगी कंडीशन तब, और माइनस वाली कंडीशन में हो जाएगी बड़ा वाला ऋणात्मक हो जाती है और छोटा वाला धनात्मक। तो इस प्रकार से हम लोग ऑप्शन देख करके आसानी से सोल्व कर सकते हैं।